हेलो एवरीवन, आज हम लोग नेक्स्ट कंटिन्यू करने वाले हैं अपने unit three that is energy wind energy ठीक है विंड एनर्जी का पहला टॉपिक आपने अपने सिलेबस में देखेंगे that is wind data तो इंट्रोडक्शन पार्ट हमने कंप्लीट किया था प्रीवियस लेक्चर में। ठीक है तो आज का टॉपिक हमारा WIND DATA. तो WIND DATA से हम लोग क्या समझते हैं? ठीक है विंड that means कि विंड क्या है, विंड एनर्जी का यूज़ हम लोग इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन में कैसे कंट्रीब्यूट कर रहा है हम लोगों ने देखा था। तो एंड डाटा रिप्रेजेंट्स कि हम लोग विंड को न्यूमेरिकल एस्पेक्ट्स में कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ठीक है, क्या क्या मेथड्स हो सकता है, क्या क्या हमारे पास uh, कुछ डिवाइस है जिससे हम विंड uh, का डाटा हम लोग कलेक्ट कर सकते हैं। तो इस WIND DATA topic के अंदर हम लोग इस चीज़ को देखेंगे। तो हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं ऑल कंट्रीज़ है national meteorological sources that records and publish weather related data including wind speed and direction. ठीक है, तो हर एक नेशनल मेट्रोलॉजिकल सर्विस के पास ये प्रोविज़न होता है, इस तरीके का सर्विस अवेलेबल होता है। ठीक है, एंड कि हमारे इन्वायरमेंट में जो भी हो रहा है, ठीक है, इन टर्म्स ऑफ अगर रेन का रेन की बात की जाए, ठीक है, तूफ़ान अगर आ रहा है, ठीक है, अगर नेचुरल जो भी यहाँ पर हो रहा है, भूकंप आया, ठीक है, अर्थक्वेक हो गया, सुनामी आया, या फिर किसी भी तरीके का नेचुरल यहाँ पर प्रोसेसेस आकर हो रहा है, तो हर एक चीज़ का ये रिकॉर्ड ये कलेक्ट करता है। ठीक है, तो इसी तरीके से हमारे पास नेशनल मेट्रोलॉजिकल सर्विसेज है जो कि वेदर रिलेटेड जो भी नेचुरल प्रोसेसेस होंगे, ठीक है, तो उनका रिकॉर्ड ये रखता है। तो अब हम विंड एनर्जी यहाँ पर डील कर रहे हैं, तो विंड एनर्जी के लिए विंड से न्यूमेरिकल अगर हम कुछ डाटा रखना चाहें तो ऑब्वियसली हम विंड के स्पीड को मेज़र कर सकते हैं, ठीक है, वेलोसिटी मेज़र कर सकते हैं, एंड इसके डायरेक्शन को भी हम लोग ऑब्जर्व कर सकते हैं। ठीक है, तो इसके लिए हमारे पास एक इंस्ट्रूमेंट है जैसे हम एनेमोमीटर कहते हैं, तो एनेमोमीटर के हेल्प से हम लोग विंड के स्पीड को मेजर कर सकते हैं। ठीक है, डिफरेंट मेथड्स है, हम लोग इसको यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, जो हम लोग विंड का स्पीड को मेजर करते हैं by using anemometer, and direction को मेजर करने के लिए हम लोग विंड वेन्स का यूज़ करते हैं। ठीक है, विंड वेन्स हमारे पास इस तरीके का एक स्ट्रिप होता है, ठीक है, तो इस तरीके का स्ट्रिप होता है जो कि डायरेक्शन को शो करता है। तो स्पीड को मेजर करने के लिए हम एनेमोमीटर यूज़ कर सकते हैं and for measuring measuring direction we will use wind vanes. तो anemometer works on one of the principle. तो यहाँ पे डिफरेंट पॉइंट्स आपको दिया गया है एंड इन पॉइंट्स में से किसी एक पॉइंट को कंसिडर करके हम लोग ईजिली विंड के स्पीड को हम लोग मेजर कर सकते हैं। The oldest and simplest anemometer is swinging plate, ठीक है, hung vertically and hinged along its top edge. Wind speed is indicated by the angle of deflection of the plate with respect to vertical. तो आ, सबसे ओल्डेस्ट और सिंपलेस्ट एनेमोमीटर जो था इसमें आ, इस तरीके का ये अगर हमें स्पीड को मेजर करना है तो ये विंड मिल्स के सबसे ऊपर में, ठीक है, या फिर आप अपने घर के आसपास का भी अपने, ठीक है, लोकल विंड का स्पीड अगर आप मेज़र करना चाहते हैं तो इसे हम अपने बिल्डिंग के टॉप में भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इस तरीके का एक वर्टिकल शाफ्ट होता है एंड इस वर्टिकल शाफ्ट के ऊपर इस तरीके का एक स्विंगिंग प्लेट इंस्टॉल किया जाता है, ठीक है। एंड ये आपका जो टॉप एज होता है इस वर्टिकल सपोर्ट का, तो इस वर्टिकल सपोर्ट पे ये इस तरीके से रोटेट करता हुआ रहता है, ठीक है। एंड ये आपका रोटेट भी करेगा, ठीक है, साथ ही ये आपके डायरेक्शन को भी शो करेगा, ठीक है। एंड डायरेक्शन के अलावा ये स्पीड को भी मेजर करेगा। ये जैसे सपोज़ इस तरीके से विंड का फ्लो है, ठीक है, तो ये जो आपका स्विंगिंग प्लेट है ये आपका रोटेट करना शुरू करेगा इसी डायरेक्शन में, ठीक है। तो जितना ये रोटेट करेगा, ठीक है, इस वर्टिकल सपोर्ट के रिस्पेक्ट में, इस वर्टिकल एक्सिस के रिस्पेक्ट में ये जितना एंगल ये मूव करेगा, जितना एंगल रोटेट रोटेट करेगा, जिसे हम एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन बोल सकते हैं, ठीक है, इनिशियल पोजीशन से ये जितना डिफ्लेक्ट किया तो इस एंगल के एंगल को हम इक्विवेलेंट जो स्पीड होगा उसमें हम कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो सपोज़ ये यहाँ तक रोटेट करके इस पोजीशन से, ये आपका पोजीशन वन है, ठीक है, पोजीशन वन से ये पोजीशन टू पे यहाँ पे आकर रुक गया, ठीक है। ये आपका इस तरीके से यहाँ पर सपोज़ ये रोटेट करके रुक गया, तो position one and position two दोनों के बीच का जो एंगल होगा, ठीक है, विथ रिस्पेक्ट टू हम लोग वर्टिकल एक्सिस मेजर कर रहे हैं, तो यहाँ से यहाँ तक का जो एंगल होगा, इस एंगल को फिर इक्विवेलेंटली अज्यूम कर लिया जाता है स्पीड ऑफ द विंड, ठीक है। तो इस तरीके से जो ओल्डेस्ट एनमोमीटर हुआ करता था या अभी भी यूज़ होता है, ठीक है, तो ये आपका स्पीड एज वेल एज ये डायरेक्शन को शो करने में हेल्प करता है। दूसरा टाइप का एनोमोमीटर यहाँ पर यूज़ किया जा सकता है। यहाँ पर भी आपको इस तरीके का वर्टिकल सपोर्ट मिलेगा एंड यहाँ पर इस तरीके का एक सर्कुलर पाथ होता है एंड इस सर्कुलर पाथ में आपका कप्स, ठीक है, कप्स को इस तरीके से हैंग कर दिया जाता है। मल्टीपल कप्स होगा, ठीक है, थ्री और फोर कप्स होता है, तो इस तरीके से इसको हैंग कर दिया जाता है। एंड जैसे ही आपका विंड हाई वेलोसिटी के साथ मूव कर रहा है, ठीक है, तो ये क्या करेगा, इसे जो कप्स हैंग किया हुआ है सर्कुलर पाथ में, तो इसे ये रोटेट करना शुरू करेगा। तो ये जितना रोटेट करेगा तो ठीक है, तो हम स्पीड ऑफ रोटेशन से हम स्पीड ऑफ विंड का यहाँ पर हम लोग पता कर सकते हैं, ठीक है। इस कप्स का या फिर इस सर्कुलर पाथ का ये कंप्लीट रोटेट करना शुरू करेगा and speed of rotation rotation को हम लोग इक्विवेलेंट विंड स्पीड में कन्वर्ट कर सकते हैं। थर्ड टाइप का मेजरिंग टेक्निक यूज़ किया जा सकता है। Wind speed can also be recorded by measuring wind pressure on a flat plate, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग डिजिटल स्पीड मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, जिसमें हम डायरेक्टली न्यूमेरिक डाटा हम रिकॉर्ड कर सकते हैं। फोर्थ टाइप हम लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं technique, that is hot wire anemometer, ठीक है। हॉट वायर एनमोमीटर क्या होता है, यहाँ पर सर्किट से कनेक्टेड होता है, ठीक है, हॉट वायर, एंड ये हॉट वायर सपोज वायर का कुछ अपना रेजिस्टेंस होगा तो इसको कनेक्ट कर दिया जाता है सोर्स के साथ में, ठीक है, सोर्स के साथ कनेक्ट कर दिया जाता है, इसमें करंट फ्लो होना शुरू करता है एंड जैसे जैसे करंट फ्लो होगा, ये आपका रेजिस्टिव एलिमेंट है तो ये हीट प्रोड्यूस करेगा, ठीक है, हीट प्रोड्यूस करता है तो इस हीट का ट्रांसफ़र आपके एनवायरनमेंट में होगा, ठीक है। ऑब्वियस अगर आप एक बल्ब को ऑन करते हैं एंड बल्ब से जो भी हीट जनरेट होता है तो वो आपके रूम को भी हीट करता है, तो हीट का ट्रांसफ़र होगा इसके सराउंडिंग एटमॉस्फेयर में, सराउंडिंग जो भी इसके पास विंड होगा, ठीक है, एंड विंड में जब ये हीट ट्रांसफ़र हो जाएगा, ठीक है, तो आ, इसके ये आपका रेजिस्टिव एलिमेंट है, तो इस रेजिस्टिव एलिमेंट के अक्रॉस जो आ, जितना वोल्टेज ड्रॉप होगा या रेजिस्टेंस में जो ड्रॉप होगा, ठीक है, इसका जो भी रेजिस्टेंस का वैल्यू आएगा, इस रेजिस्टेंस को इक्विवेलेंट किया जाता है विंड के स्पीड से, ठीक है। एंड इस तरीके से हॉट वायर एनमोमीटर का यहाँ पर यूज़ किया जाता है। तो प्रिंसिपल इस तरीके का है कि इसमें इलेक्ट्रिसिटी करंट फ्लो कराया जाता है, इलेक्ट्रिक करंट, जिसके वजह से आपका हीट ट्रांसफ़र होता है, ठीक है। एंड जो आपका रेजिस्टेंस अकर होगा, ठीक है, हॉट वायर के अक्रॉस, उसी रेजिस्टेंस को इक्विवेलेंट विंड स्पीड में कन्वर्ट कर लिया जाता है। Fifth point we should consider that is, uh, that is based on the sonic effect. ठीक है, तो सोनिक इफेक्ट क्या है, ये, uh, एक साउंड है, ठीक है, एंड साउंड जब ट्रेवल करता है तो हम लोग यहाँ पर, अ, सोनिक साउंड को रीड करने वाला हम लोग इंस्ट्रूमेंट यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, जिसे हम सोनिक इफेक्ट यूज़ करने वाला एनमोमीटर भी बोल सकते हैं। एंड जो साउंड, अ, जो ट्रैवल कर रहा है एयर में, ठीक है, उस साउंड को हम लोग मेजर करेंगे बाय यूजिंग इंस्ट्रूमेंट, एंड उसी को हम लोग, अ, इक्विवेलेंट विंड स्पीड में हम लोग कन्वर्ट कर लेते हैं। ठीक है, तो जो सोनिक साउंड का स्पीड होगा that will be the speed of wind. Six point we, uh, we can consider that is, uh, novel techniques like laser anemometer. ठीक है, लेज़र एनमोमीटर में आपको, अ, लेज़र लाइट यूज़ किया जाएगा। अल्ट्रासोनिक एनमोमीटर में अल्ट्रासोनिक का जो स्पीड होगा वो आपके विंड के स्पीड के इक्विवेलेंट कन्वर्ट किया जाएगा। ठीक है, सोडार, अ, डॉपलर एनमोमीटर। ठीक है, तो इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट, अ, टेक्निक यूज़ किया जाता है, अ, to measure wind of the speed और डायरेक्शन ऑफ द स्पीड। ठीक है, यहाँ पर एक आपको फिगर शो किया गया है, ये स्ट्रॉन्ग विंड का स्पीड मेजर किया गया है, ये एक रिकॉर्ड है, रिकॉर्डेड डाटा है। ठीक है, एंड ये जो आपका इंस्ट्रूमेंट है या एनमोमीटर है जिसको माउंट किया गया है अबव द ग्राउंड फ्लोर। ठीक है, ये ग्राउंड फ्लोर से 10 मीटर के डिस्टेंस पे रखा गया है, 50 मीटर के डिस्टेंस पे एंड 150 मीटर के हाइट पे इसको इंस्टॉल करके, अ, स्पीड ऑफ द विंड को मेजर किया गया है। तो यहाँ पे हम लोग, अ, क्या-क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं कि जैसे जैसे आपका हाइट इंक्रीज़ हो रहा है, ठीक है, तो विंड ऑफ द स्पीड, ये आपका विंड एक्सिस है, विंड, विंड स्पीड का एक्सिस है, ये आपका, ठीक है, टाइम का एक्सिस है। तो जैसे जैसे आपका, अ, हाइट इंक्रीज़ हो रहा है, ठीक है, अ, speed of the wind also increases. ठीक है, 150 में अगर हम देखें 150 मीटर के डिस्टेंस पे के हाइट पे अगर आपका कोई, अ, अ, मीटर रखा गया है, एनमोमीटर रखा गया है, ठीक है, तो वो हाई स्पीड वाले, अ, विंड को मेजर करेगा। इसका स्पीड अप्रॉक्स 20 मीटर पर सेकेंड वाला हो सकता है। ठीक है, अगर हम इससे थोड़ा नीचे आए 50 मीटर पे, ठीक है, अ, ग्राउंड फ्लोर से 50 मीटर के हाइट पे है, तो ये उससे कम वेलोसिटी वाले विंड को मेजर करेगा। एंड सिमिलरली और हम नीचे आते जाएँगे या, ठीक है, हम यहाँ से कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि जैसे जैसे आपका, अ, हाइट इंक्रीज़ हो रहा है, ठीक है, विंड स्पीड भी आपका इंक्रीज़ होता हुआ जा रहा है।
ऑल्सो यहाँ पे हम ऑब्जर्व कर सकते हैं wind speed is fluctuating with time, ठीक है। ये आपका यहाँ पे काफ़ी फ्लक्चुएशंस आपको दिख रहा है, ये टाइम एक्सिस है तो टाइम के साथ ये काफ़ी फ्लक्चुएट कर रहा है, ठीक है। बिल्कुल स्मूथ नहीं है, लीनियर नहीं है, ये आपका नॉन लीनियरली वेरी कर रहा है एज वेल एज फ्लक्चुएशंस बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि turbulence, turbulence are present at the site. जिस साइट पे विंड का स्पीड मेजर किया गया है वहाँ पे टर्बुलेंस कुछ यहाँ पर प्रेजेंट हो सकता है, ठीक है। एंड ये जो टर्बुलेंस है, ये जो डिस्टर्बेंसेज है, ठीक है, these are spreaded over a broad range of frequencies. यहाँ पर हम लोग फ्रिक्वेंसी अगर इसका मेज़र करना चाहें, ठीक है, तो ये आपका एक साइकिल होगा यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। ये वाला जो होगा आपका, इसको हम एक साइकिल बोल सकते हैं, ठीक है। ये आपका सेकंड साइकिल हो जाएगा, यहाँ से यहाँ आपका थर्ड साइकिल, या आपका फोर्थ साइकिल, ठीक है। तो, अ, फ्रीक्वेंसी जो हम लोग मेज़र करते हैं वो आपका होता है एक साइकिल में, ठीक है, एक साइकिल में आपका कितना यहाँ पर साइकिल्स, अ, एक कंप्लीट ये आपका टाइम पीरियड हो गया, टाइम पीरियड इसको बोल सकते हैं, ठीक है, या फिर एक साइकिल बोल सकते हैं। तो एक साइकिल में ये कितना, अ, यहाँ पर वेरी कर रहा है, कितना फ्लक्चुएशंस यहाँ पर आया है, तो यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी आप जितना भी अप्स एंड डाउन्स यहाँ पर है, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। तो ये कंप्लीट इतने टाइम पीरियड में अगर हम देखें तो यहाँ पर नंबर ऑफ साइकिल्स आपको 1 2 3 4 5 6 मिल जाएगा, ठीक है। तो 6 साइकिल पर सेकंड हम बोल सकते हैं। तो ये आपका फ्रीक्वेंसी मेजर, फ्रीक्वेंसी को बताता है कि एक साइकिल में ये आपका कितना फ्लक्चुएट कर रहा है, ठीक है। 6 साइकिल्स यहाँ पर बन रहा है। तो ये आपका एक रफ आइडिया हो गया फ्रीक्वेंसी मेज़र करने का। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि एक कंप्लीट, अ, टाइम पीरियड में, ठीक है, एक टाइम पीरियड में अगर हम देखें तो ये काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशंस यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। पर सेकेंड जो है आपका, अ, साइकिल, नंबर ऑफ साइकिल वो बहुत ज़्यादा वेरी कर रहा है। तो हम लोग यहाँ से 3 पॉइंट कंसिडर कर सकते हैं इस रिकॉर्डेड डाटा से कि विंड स्पीड आपका हाइट के साथ इंक्रीज़ करता है, ठीक है, एज वेल एज इसमें फ्लक्चुएशन प्रेजेंट होता है with respect to time, and ये जो आपका फ्लक्चुएशन होता है ये ब्रॉड रेंज ऑफ, अ, फ्रीक्वेंसी में स्प्रेडेड होता है। As per W M O, that is World Meteorological Organization, जो आपका वेदर, अ, डाटा को रिकॉर्ड करता है, उसके according, uh, wind speed measurement should be made at an effective height 10 metre above the ground, ठीक है। तो हम लोग मिनिमम हाइट, अ, अगर हमें विंड का स्पीड मेजर करना है तो हम लोग मिनिमम हाइट 10 मीटर कंसिडर करेंगे। And the frequency of measurement depend on the purpose for which the data is going to be used, ठीक है। तो आपका फ्रीक्वेंसी वेरी कर सकता है, ठीक है। ये फ्रीक्वेंसी ऑफ मेजरमेंट हम लोग, अ, एप्लीकेशन पर्पस वाइज, ठीक है, एप्लीकेशन वाइज हम यहाँ पर फ्रीक्वेंसी ऑफ मेजरमेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये था आपका, अ, WIND DATA। ठीक है, जहाँ पर हम लोग, अ, विंड के रिगार्डिंग हमें कोई डाटा कंट्रीब्यूट, अ, कलेक्ट करना हो तो हम, अ, एनेमोमीटर के हेल्प से यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, जो कि विंड स्पीड को मेज़र करेगा एंड विंड वेन के हेल्प से हम इसका डायरेक्शन को भी मालूम कर सकते हैं। ठीक है, एंड हमने, अ, कुछ रिकॉर्डेड डाटा के अकॉर्डिंग कुछ कंक्लूजन्स निकाले। ठीक है, so that's all about the topic wind data. So thank you everyone.